हेलो, कैसे हो आप लोग। Welcome back to my channel. आज हम बेसन का लड्डू बनाएंगे। लड्डू बनाने के लिए हम एक पैन गर्म किए हैं, इसमें 2 कटोरी बेसन डालेंगे और इसे सूखा ही 2 से 3 मिनट भून लेंगे। इसे हम चलाते हुए 3 मिनट भून लिए हैं। अब इसमें हम घी डालेंगे। घी हम आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा लिए हैं। आधा घी हम इसमें डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन में घी को मिक्स कर लिए हैं। 2 चम्मच घी और ऐड करेंगे और इसे हम चलाते हुए भूनेंगे। गुठलियाँ भी इसकी तोड़ते जाएंगे। इसे हम 5 मिनट भून लिए हैं। इसे हम चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से जल जाता है। इसकी गुठलियाँ भी तोड़ लिए हैं हम। इसमें 1 चम्मच घी और ऐड करेंगे। सारा घी एक ही बार ऐड नहीं करेंगे। इसमें बेसन को भूनते जाएंगे और 1-1 चम्मच घी ऐड करते जाएंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं घी को। इसे हम भूनेंगे। अब बेसन को हम 10 मिनट भून लिए हैं। इसका कलर भी चेंज होने लगा है, खुशबू भी आने लगी है। बेसन को भूनने में 20 से 22 मिनट लगेगा। 10 मिनट भून लिए हैं। इसकी गुठलियाँ भी हम तोड़ते जा रहे हैं। अब इसमें हम 1 चम्मच और घी ऐड करेंगे। ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे घी को। बेसन को हम भून लिए हैं। बेसन हमारा भून गया है। मैंने सारा घी ऐड कर दिए थे। आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा घी है, पूरा डाल दिए थे। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। बेसन भून गया, अब इसे ठंडा होने देंगे। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए रखेंगे। ठंडा हो जाएगा तब इसे हम इलायची पाउडर डालेंगे। ये ठंडा हो गया है, इलायची पाउडर डालेंगे। इसमें इलायची पाउडर डाल दिए हैं और इसमें शक्कर का भूरा डालेंगे।
हम एक कटोरी शक्कर का भूरा लिए हैं और डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन पूरा ठंडा नहीं करेंगे, हल्का सा गर्म है बेसन। भूरे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेसन में। ऐसे हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसके हम laddu बनाएंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट में बताएं आपको कैसा लगा। इसी तरीके से हम सारे laddu बनाकर तैयार कर लेंगे। सारे laddu बनाकर तैयार कर लिए हैं। मेरा सारा laddu बनकर तैयार हो गया है। Thank you, bye.